मैं सजीब कुमार सिंग, IPT Action School Advanced Action Trading Center से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस video tutorial है तो दोस्तों आज का topic है IFS, IFS 2019 की जो नई formula IFS के बारे में डिसकस करेंगे उसे पहले और आपने में वीडियो को चैनल को subscribe ने किया है तो प्रीज चैनल को subscribe करेंगे क्योंकि इस 2019 के खत्रम होने से पहले मैं 5000 से उपर वीडियो अपलोड करूंगा और यह हमारा दिसम्बर नॉवंबर चल रहा है नॉवंबर दिसम्बर दो महीने डेर महीने का लाग्स है कि कम से कम 5000 वीडियो इसकी उपर अपलोड करें तो प्लीज में चैनल को subscribe करें ताकि हमारे 5000 वीडियो जो है आपसे मिजना हो वह भी Excel, Access, Tableau, SQL, Power BI, and Dashboard से देटेट तो चलिए discuss करते है आज की इस topic पर तो एक दो formula है एक हमारा if जो कि हम traditional सुरू से यूज करते आ रहे हैं Office 95 से इसको यूज करते आ रहे हैं और दूसरा है ifs का formula तो चलिए ifs के formula में हम बात करते हैं कि क्या खासियत है एक example पर ने सेट किया हुआ है कि हमारे पास sales items है और इस sales item भी हमारे पास sales है 0 से 40 हुआ तो 500, 4180 हुआ तो 1000, 81100 हुआ तो 2000 and 5000 तो पहले पिसको ifs से लगाते हैं उसके बाद हम आपको ifs करेंगे तो हम यह लगाते है कि if अगर a हमारा less than equal to 40 हुआ तो 500 होना चाहिए otherwise फिर मैंने if दिया कि if अगर a less than equal to 80 हुआ तो 1000 होना चाहिए again if दिंगा और हम यहां पे लगाएंगे कि less than equal to अगर a 100 है तो 2000 होना चाहिए again if हमने लगाया और हमने बुला कि less than equal to तो नहीं greater than यहां पहोगा greater than equal to अगर 100 है तो यह 5000 होना चाहिए तो आप देख सकते हैं कि हमने if को यहां पे लगाया हुआ है result आपके सामने है अब मैं इस formula को एक formula text का formula होता है formula text से हम इस formula को show करते हैं ताकि आप उसको easily compare कर सकें कि आखिरें कैसे यूज हो रहा है अब दूसर formula हमारा है ifs का यह हमने कर लिए अब दूसर formula हम बात कर रहे है किसकी ifs की तो अब ifs में देखे कैसे होगा कि हम लगाया है formula fs हमने condition दिया कि less than equal to 40 जैसे हम उपर भी दे रहा है तो यहां पे 500 है अब मैं यहां पे दूबारा if नहीं लगाऊँगा मैं दस दूबारा अपना logical operation दूगा कि less than equal to 80 तो यहां पे 1000 तो इसमें आपको if देने की जरूरत नहीं है a3 is less than equal to 100 तो यहां पे आना चाहिए 2000 और in the last अगर a less than नहीं greater than अगर 100 है तो यहां पे आना चाहिए 5000 है कि यहीं कंपेरिंग है आपको ifs में और आपका if में आप देख सकते हैं कि इसमें benefit क्या हुआ कि इसमें हुआ कि हमने जितना condition दिया हुपपाले में उतने tips लगाने पड़े आप यहां देख सकते हैं तो हमारे साथ online classes ले सकते हैं live interactive world to world website iptindia.com पे जाए डाइमो क्लास का फॉर्म बढ़िए या फिर मुझे वार्ट्सव या स्काइप कीजिए कॉल कीजिए और किसी भी तरह का एक्सम की प्रॉलम हो तो मुझे आप कॉल कर सकते हैं थाइक्स वीडियो वीडियो हैव नाइस देख